हेलो एंड वेलकम एवरीवन, होब यह आल आ दोइंग गूड, इन टोड़ेज वीडियो वीडियो वील गूना मेक दिस ब्यूटिफुल रिलीफ आट इसे मैंने स्पेशली कारपेंटर से कट करवा के लिया है, इस वाले पोर्षन में आएगा मिरर, और इस वाले पोर्षन में हम बनाएंगे डिजाइन सो डिजाइन बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे टेक्श्य पेस्ट, पेस्ट बनाने के लिए हम लेंगे वाइट सिमेंट, आप चाहे तो प्लस्टर अफ पैरीज और पुट्टी भी यूज़ कर सकते हैं अधेजू़, बनाएट और अधेट आप प्लाफ्ट प्लावट, अगर टो एके लिएगे वाइपगे दिसानाँ पास्टी यूज़ कर तो आपके के लिएाट वाइशनागे के लिएफ तो प्लावट Mayके लिएज़, तो सबस्के लिएएज़ ग्यट कर दे वागे त then let it dry for at least 12 hours when it completely dry'll will draw a rough design you अगें, we need a texture paste, which we are going to fill in the design which we draw. इसके लिए हम लेंगे मर्बल पावडर, ग्लू और वाटर. ये वाली paste ज़्यादा थीक नहीं बनानी है, हम इसे थोड़ा थिन रखेंगे. नेक्स्ट मेक अ कोन अब दिस पैस्ट. अब धीरे धीरे ये पैस्ट इस डिजाइन में भरेंगे. पावड़ी को को सुपष्द कर दो जब दिस पैस्ट दिस पैस्ट. झाल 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 झाल, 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 यंचे शविर खेड़िता हिर बाल्ग अपलाइ बाल्ग यंचे ढख से चिह जए अट्री फिर्ट हरMA भी चानल में केंग पस्ट ही जाओ अटिर डिला प्रग्या बमीर टूना से जाओ शोट फिकम अटना इस से खेड़िता हो अटो पसलिबता इस तेट तानले लिट गताओ कर दो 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 दो अब हम इसे आउटलाइन करेंगे और इसके लिए हम लेंगे सिल्वर फैबरिका कोन लाइनर करेंगे सिल्वर गारी करेंगे सिल्वर फैबरिका कोाइनर ये लेवारन करेंगे सिल्वर शेखेंगे झाल झाल खाउ दिनको खाई प्तॉ don't forget to apply varnish to protect it from dust and water here i'm using asian paint clear varnish I highly recommend this varnish, it gives a perfect glossy effect to your craft. See our beautiful mirror is ready now. That's it for today, hope you like this video. See you in my next video, till then bye, take care and happy crafting.